नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में दोस्तों हमको यह तो पता है कि पाकिस्तान के अंदर खाने पीने की चीजी नहीं मिल रही है यह हालात बहुत ज्यादा बूरे है लेकिन हमको यह नहीं पता है कि एक्चुल प्राइज कितना है जैसे 20 किलो आ नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाना ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चेक आउट जरूर करें तो दोस्तों पहले हम यह वीडियो देखते है वीडियो पूरी होने के बाद फिर बात करेंगे इस वीडियो को लेकर पिल्कुल नर्मल ठोटा हां चारगा अधर भीडियो को अफोर्ड का रहा है यहां किश्मीर में एक तोड़ा जो है आटे का या चावल का को लेकर जाता होगा जादा से जादा भी बस का बहुत कामी लोग लेकर जा रहें या कोई सरकारी मलादम झो अची तदिन खावला हो और या कोई थोड़ा एक किलो तो किलो यह आ लोग रहें सब गलब सवाल है मेरा हकुमत की जाने मिलती technित गितने बोड़ी आ जाती है कितने घड़न गअ चैंच्छन क्या मामला प्रजाने लिया है यौ अटा में रहा है यॉ पहाला हुझा कमें लिखे में तरफ दिन बारедक अंदार को सक 40 अधार देते हैं इस भोर तो 10-15 साइब अब मेरा जो परमट है ना जिखरी बारा 14 सो बंदों का ए तो 10 दिन बाद हमें देते हैं पंदना तोड़ी है खोल चार पांच गाउए हैं उसमें पंदना तोड़ी है क्या होगा वह बिलकुल साही है उसकी क्वालिटी में क्या फड़क होता है जो हकूमत के ज काफी है मेरे से जादे एक्सपिरियंस भी होगा और यहां पर जो है रहाइशी भी आप काफी देड के होंगे मुझे बताईएगा अगर हम देखे तो पाकिसान एक जरही मुलक होने के बावजूद आज आटे की शौटेजे दो टाइम का हमें रोटी नी मिल रही क्या समझ आटा दो सुरुपे तोडी के साथ चार सुरुपे मन के साथ और चड़ गया है यह कल की बात कर रहा हूं क्या पता कि रिदर हो गया रहा है कोई समझी नहीं आरी है कि अगर हम मुतनाज़ए के बात करें तो यहां पर जादा सूहलियात होनी चाहिए लेकिन यहां आके अप से और आप लोगों के सबकी जुबानी जो सुना है वो सबसे जादा डिफरंट मुझे लग रहा है यहां पर गरीब जादा है और रोजगार कम है और जब मैं एलो सी बॉर्डर तक गई हूं एलो सी बॉर्डर से आगे शादरा भी गई हूं वहां पर सारा मैंने मतब देख हम लोग रहे वसालतों हो पहला कि नाली अमना निपड़ी के डैम्स के सूरत पर अगर मैं देखा है तो बहुत जदा शर अचे लादी नजरारा रही है तो बहुत जादा थे नजरा आ इंडिया की टार्फ होगा है वहां पर आगे पूचा था सवाल किये ते लोगों से उन्होंने का कि हमें एक मर्शल जगा का सताना से ठाना हजार बिल आड़ा है पर मन्त डैम की सूरत पे आपके तकरीबन दुकान नॉर्मल ही है एक दो लाइट चलती हो उंगी यह पांगा चलता है अगर मैं दो आपके सामने आप्शन्स रख दू यह पिर आपके पाकिस्तान के साथ रहना तो क्या प्रेफरेंस करेंगे क्या मतलब आपकी नजरिया होगा अगर देखे तो खुद मुफ़तार के आमी है बस खुद मुफ़तार की आना चाहिए पाकिस्तान खुद डूब रहा है तो उनको क्या चुड़ाएगा बाद यह सोचें ना आप क्या आपको लगता है कि हम से ज़्यादा बेहतर हालत में वो हैं या नहीं है हमसे बहुत ज़्यादा बेहतर हालत में वो किश्मीर वाले भी उदर चावल जो है ना बीस रुपे किलो हैं आप भी शक पता कर वाले हैं उदर बहुत ज़्यादा रिलीव दे रहा है इंडिया फिर भी गड़ बड़ा है बले लेकन उदर रसोग्याद लोगों को बहुत ह है एक और बहुत ऐहम सवाल आखरी सवाल है आपसे अगर मैं बात करूँ इस टाइम इंडिया और पाकिस्तान दोर जरही मुलक है लेकिन पाकिस्तान के मामलात आपके सामने हैं इंडिया के बताती चलू कि वहां पर बीस हजार टन कल एरान को नोने गंदूम दी है उसके इ पाकिस्तान नागाज ज्यदा लागारा लुट झाला करणव तो पाकिस्तान में भी वानी के मिसायाल बढ़ रहे हैं उससे वज़ह कि पैदवार फसलें कम हो आ रही है उस जा किया हमें कि श्मीर बोर्डरी या पाकिस्तान बोर्डर से अगर को छी चाही बड़ जाव किश तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो जरूर पसंद आए होगी थोड़ी इस वीडियो को लेकर बात करें ना तो वीडियो में हमको यह देखने को मिलता है और यह पता चलता है कि पाकिस्तान के जो अंदर जो महंगाई है अब बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और खाने कोमेंट के दौरा जो थोड़ा बहुत सेल किया जा रहा है अभी वह 1200-1300 रुपए में जो कट्टा है वह मिल जाता है वही चावल की अगर बात करें ना तो लगबग 4000 से लेकर साड़ी-4000 के बीच में जो कट्टा मिल रहा है वह जो टुकडी चावल आते हैं जो एक नॉर्मल क्वालिटी होती है लेकिन जो बासमती राइस आता है जो उच्छे क्वालिटी की चावल आते हैं उनकी जो प्राइस है वह 6000 रुपई से भी उपर जा चुकी है तो कि देखा जाए तो पाकिस्तान के जो हाला थे ना वह अच्छे नहीं है बाकि आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हो हमें कमेंट करके जुरूर बताना मिलेंगे हम अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद